मैंने सोचा था सावन के महीने में सोमवार को ही इस प्लांट को अपने गार्डन में ऐड करूँगी तो मैं भी जल्दी से ये प्लांट नर्सरी से ले ही आई। अभी ये प्लांट आपको नर्सरी में बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। तो जी हाँ, इस प्लांट का नाम है बेलपत्र। तो बेलपत्र अभी सावन के महीने में आप अपने घर में लगाते हैं तो काफ़ी शुभ माना जाता है। तो जल्दी से आप भी नर्सरी जाएं और इस प्लांट को लेकर के अपने घर में ज़रूर लगाएं। बेलपत्र शिव जी को चढ़ाया जाता है तो वैसे भी हमें बेलपत्र की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, तो हम इधर उधर से जब भी बेलपत्र लेते हैं तो क्यों ना उस प्लांट को हम अपने घर में लगा लें, तो काफ़ी शुभ पौधा भी होता है और हमें बेलपत्र को इधर से इधर उधर ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो ये प्लांट मुझे नर्सरी में सौ रुपये का मिला था और अब मैं इसको आज रिपोर्ट करूँगी। तो जब भी हम कोई प्लांट रिपोर्ट करते हैं तो उसकी मिट्टी हमें गीली कर लेनी चाहिए। तो मैंने इसकी मिट्टी गीली कर लेती थी, गीली कर ली थी जिससे कि ये आसानी से इस पॉट से निकल आए। तो चलिए इस प्लांट को रिपोर्ट कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ये देख, ये मिट्टी गीली होने की वजह से मैंने प्लांट को निकाला और बहुत ही आसानी से ये प्लांट निकल आया। हमें कोशिश करनी है कि इनकी जड़ें टूटने ना पाएँ। वैसे भी सावन के महीने में हम कोई भी प्लांट लगाते हैं तो बहुत ही आसानी से लग जाता है। तो ये ये प्लस पॉइंट और हमारे पास होता है कि हमें जब बारिश होती है तब हम कोई भी प्लांट लगाते हैं तो उनकी ग्रोथ भी अच्छी होती है और वो प्लांट बहुत ही आसानी से लग जाते हैं। तो इसीलिए मैंने बेलपत्र का तो मैंने सोच रखा था मैं सावन के महीने में ही लगाऊंगी। तो ये आउटडोर प्लांट है, बिल्कुल फुल सनलाइट में चलने वाला प्लांट है। इसकी बहुत ज़्यादा कोई केयर नहीं होती है। तो इसको जब भी आप कोई पॉट में लगाएं तो आप बड़े पॉट में लगाएं, क्योंकि जितना ये बड़े पॉट में लगा होगा और उतना ही ये अच्छी ग्रोथ करेगा। उसके बाद आप ऐसा प्लांटर लें जो कि फुल सनलाइट में ख़राब ना हो, यानी कि धूप में बिल्कुल भी प्लांट ख़राब प्लांटर ख़राब ना हो। इसीलिए मैंने ये पानी की बोतल को ले रखा था और इसमें मैंने नीचे सूखी पत्तियां डाल के और उसमें मिट्टी डाल के रख दी थी और बारिश में पूरा ये कंपोस्ट मतलब खाद बन चुका है। अब इसी में मैं ये प्लांट लगा दूंगी। तो उसके लिए मैंने थोड़ा सा फंजीसाइड लिया है। आप अगर फंजीसाइड नहीं है तो आप हल्दी पाउडर भी ले सकते हैं। तो देखो इसकी बहुत सारी रूट्स हो चुकी हैं अच्छे से। तो जब भी आप नर्सरी से कोई प्लांट लेकर के आ रहे हैं तो आप इस चीज़ का ध्यान रखिए कि आप नर्सरी से जब भी प्लांट लेकर के आएँ तो वो प्लांट हेल्दी होना चाहिए। ये देख के आप ज़रूर लेकर के आएँ। तो जल्दी से आप भी जाइए और अपने घर में ये बेलपत्र का प्लांट ज़रूर लगाइए। और ये मैंने बीच में सेट कर दिया है और थोड़ा सा मैं ये कोशिश करूँगी कि ये ऊपर से इसकी मिट्टी ज़रूर लगाऊंगी, इसकी जड़ें अच्छे से ऊपर दिखाई ना दें और प्लांट हमारा सीधा रहे।
हमेशा प्लांट हमेशा बीच में लगाना चाहिए और जहाँ पे उसकी जड़ें होती हैं वहाँ पे मिट्टी को अच्छे से दबाना चाहिए जिससे कि उसमें एयर ना रहे। तो ये मेरा बेलपत्र का प्लांट रिपॉट हो चुका है। अब मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा पानी, क्योंकि मिट्टी इसकी पहले से ही गीली है तो मैं पानी ज़्यादा नहीं डालूँगी, थोड़ा सा ही डालूँगी। तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल दूँगी क्योंकि इसकी मिट्टी अच्छे से सेट हो जाए। वैसे मिट्टी गीली थी तो कोई बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं थी, लेकिन जब भी हम कोई प्लांट रिपॉट करते हैं तो उसमें पानी डालना बहुत ज़रूरी हो जाता है, चाहे थोड़ा सा कम पानी डालें। तो जहाँ जहाँ इसकी मिट्टी अच्छे से सेट नहीं थी उसको मैंने हाथ से सेट कर दी है। उसके बाद मुझे मिट्टी थोड़ी सी कम लग रही थी तो मैंने थोड़ी मिट्टी और डाल दी है। तो फ्रेंड्स, आपको मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा और आप भी जल्दी से अपने घर में सावन के महीने में बेलपत्र ज़रूर लगा लीजिए। और ये मेरा प्लांट रिपॉट हो चुका है जो कि काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। तो अभी इसको एक या एक दिन या दो दिन में इसको बिल्कुल फुल सनलाइट में नहीं रखूँगी जब तक कि इसकी अच्छे से जड़ें सेट नहीं हो जाएँ। दो तीन दिन मैं इसको इंडोर रखूँगी, फिर इसको मैं आउटडोर रख दूँगी। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें।